असलाम अलेकुम, शादियों में बनाए जाने वाले गाजर के हलवे के लिए मेरे पास रिक्वेस्ट आई तो मैंने इस रिक्वेस्ट को पूरा करने के लिए हैदरबादी शादियों में ही बावर्ची के जरीए बनाया जाने वाला गाजर का हलवा शूट किया वो भी सिर्फ आप लोगों के लिए बहुत सारे लोग कहते हैं कि कम क्वांटिटी में भी बताईए तो मैंने वीडियो में आगे कम क्वांटिटी में भी हलवा बनाना बताया है तो चलिए इस हलवे को बनाना शुरू करते हैं यह बावर्शी बना रहे हैं और मैं इंशला एक्स्प्लेइन करूँगी तो देखिए यह 100 kg मिन्स एक कुइंटल गाजर का हलवा है गाजर में बहुत सारा वेस्ट भी निकलता है जैसे के इसके पीछे का हिस्सा गाजर के सामने का हिस्सा और उपर से इसको छीला जाता है यानि उपर से उसके जो रेशी वहरा है वो सब निकाले जाता है अब देखिए गाजर को यह ग्रेट कर रहे हैं बावर्शी मिलकर इसे ग्रेट कर रहे हैं और एक बड़े से बरतन को चुली पर रखा गया, फिर उसमें ये घी डाल रहे हैं, ये देजी घी डाल रहे हैं, लेकिन हाँ इन्हों ने देजी घी के साथ थोड़ा सा तेल भी डाला है, तेल इसलिए कि अगर सिर्फ घी डालते हैं, तो गाजर का हलवा जम जाता है ठंडा ह अगर तेल और घी दोनों मिक्स करके डालते हैं तो गाजर का हलवा थंडा होने के बाद जल्दी जमता नहीं है यानि घी नहीं जमेगा अब उसके बाद ये घी में ये गाजर को भूनना शुरू कर रहे हैं यानि पकाना शुरू कर रहे हैं ग्रेटट गाजर उन्होंने गरम घी में डाला और फिर भूनना शुरू किया अब कुछ लोग ग्रेटट गाजर लाकर डाल रहे हैं और ये उसे पकाना शुरू कर रहे हैं देखिए हाँ इसमें एक खल्मी का एक बढ़ा सा टुकड़ा भी डाला गया यानि दार्ची नीगा देखिए इसे घी में बहुत अच्छी तरह से भूना जा रहा है देखा आपने देखिए जब साइट से घी छूटने लगेगा तब तक इन्होंने इसे भूना फिर उसके बाद इसमें दूद डाला जा रहा है इन्होंने हरीब आठ्स लीटर दूद इसमें डाला और इस आठ लीटर दूद में इस गाजर को ये पका लेंगे गाजर को गल्ले तक इसे पकाया जाएगा अब इसमें कलर एड़ किया जा रहा है आप लोग घर में कलर बिल्कुल न डालें क्योंकि गाजर अक्चली लाल ही होती है लेकिन कलर अवाइट कीजिए गाजर का जो नैचरिल रंग रहता है वही बहुत काफी होता है तो अब देखिए ये इसमें कलर डाल रहे हैं शादियों में और रेस्टरेंट्स में खाने को जो है अट्रेक्टिव बनाना बहुत जरूरी होता है इसलिए ये लोग इसमें कलर का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं और हम लोगों को तो कलर से बचना चाहिए अब ठीकिए इस कलर को डालने के बाद इसमें खवा डाल रहे हैं ये खरीब 10 किलो खवा इसमें डाल दिया गया 10 किलो खवा डाल कर अब इसे मिक्स कर लेंगे और फिर से इसे अच्छी तरह से भूनना शुरू करेंगे गाजर पकने के बाद खवा डाल देंगे और खवा डाल कर इसे अच्छी तरह से भून लेंगे अब इसे तेज आँच पर भूना जा रहा है और अब हरी लाइची का पाउडर डाल दीजिए देखिए तेज आँच पर गाजरों को यानि इस हलवे को पका लेना है और अब भीगे हुए नट्स डाले जा रहे हैं देखिए काजू, बादाम, पिस्ता इन सभी चीज़ों को इन बावरची ने पहले से ही एक बकेट में भीगो कर रखा और इन भीगे हुए नट्स को इस पर डाल रहे हैं इसमें किश्मिश भी है किश्मिश, काजू, बादाम और पिस्ता ये सभी चीज़ें भीगो कर रखी गई और उसके बाद ये चीज़ें इस हलवे में डाल दी जा रहे हैं और अब इसमें ये शकर डाल रहे हैं शकर को आखिर में डाला जा रहा है देखिए इसलिए अगर शकर हम पहले डालते हैं तो शकर का जो है चाशनी या शीरा या पानी छूट सकता है इसलिए ये लोग आखिर में शकर डाल रहे हैं शकर डालने के बाद भी इसे पकाया जाएगा और अब कुछ देर इसे दम पर छोड़ देंगे मिंस धीमी आज पर इसे या फिर सिर्फ कोईलों पर इसे छोड़ देंगे और आखिर में इस पर कंडेंस मिल्क डाला जा रहा है इन्होंने खरीब एक से देर लीटर कंडेंस मिल्क इस पर डाल दिया और ये गाजर का हलवा बहुती मज़ेदार तयार हो गया है आपके खोईश थी ना कि आपको शादियों वाला गाजर का हलवा सीखना था तो मैंने आपके लिए इसे बता दिया कहिए आपको ये वीडियो कैसा लगा अगर आपको ये पसंद आया है तो इसे जरूर लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेर करके हमें कॉपरेट कीजिए ताके हम और भी अच्छे अच्छे वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आते रहें तो अब इस हल्वे के बाद मैं आपको एक छोटी क्वाजर का भी बता देती हूँ तो देखिए ये गाजर का हलवा हो चुका अब शुरू करते हैं चोटी वाली कॉंटिटी तो चोटी वाली कॉंटिटी जो है उसमें मैं आपको बता रहे हूँ बिल्कुल पाव कीलो गाजर का हलवा तो देखिए पाव कीलो गाजर लीजिए और उस गाजर को आप पहले धो लीजिए और धोने के बाद उसे अच्छी तरह से उपर से साफ कीजिए उसका हलका सा उपर का छिलका निकालिए और इसे इस तरह से ग्रेट कर लीजिए देखे मैंने इसे grate करके रखा है यानि कदू कश करके रखा है और यहां पर शकर ली है हमने बस 100 ग्राम के हरीब और यह 200 अमेल दूद है और यह हमने खवा लिया है 70 ग्राम खवा है और half टी स्पून इलाइची पाउडर हमने लेना है और यह रहा देसी घी जो हमने 3 टेबल स लिया है और यहां पर हमने ओईल लिया है यह ओईल डालना आप्शनल है आप चाहें तो अवाइट कर सकते हैं यह बस 1 टेबल स्पून ओईल है और यह आधा कप कंडेंस मिल्क है और यह रहा जाफरान यह जाफरान हमने 9 से 10 इसके थ्रेट्स लेना है और यह एक दार्चीन है याने खल्मी है जो हमने ले रखी है अब देखिए हम सबसे बहले दूद में खोए को मिक्स कर लेते हैं अगर आपके पास खोवा नहीं मिलता है तो आप सिंपली कंडेंस मिल्क यूज़ कर सकते हैं क्योंकि बहुत सारे लोग मुझ से कहते हैं कि हमारे पास खोवा नहीं आप सिर्फ कंडेंस मिल्क डाल कर गाजर का हल्वा बनाईए ये काफी दिनों तक अच्छा रहता है अब एक कड़ाई में घी डालिए अगर आप तेल डालना चाहती है थोड़ा सा तो तेल डालिए अधरवाइस तेल डालने की जरूरत नहीं आप फिर इसमें जब घी गरम हो जाएगा तब आप इसमें ग्रेटेड गाजर डाल दीजिए यानि कड़ुकश किये हुए गाजर डाल दीजिए और इसे भूनना शुरू कीजिए तेज आज पर और तेज आज पर जब ये अच्छी तरह से भून जाएगा साइट से इस तरह से घी छूटने लगेगा त और इसे आप पका लेजिए आप चाहें तो अब इस स्टेच पर ढखकन ढखकर गाजर को गलने के लिए छोड़ सकते हैं यानि फ्लेम को मीडियम कीजिए और इसे ढखकन ढखकर गलाईए अब साथ में एक खल्मी यानि दारचीनी भी डाल दीजिए ये छोटा सा एक टुक पाउड़ा था दारचीनी का जो हमने इसमें डाल दिया फिर उसके बाद आप इसमें हाफ टी स्पून इलाइची पाउड़ा डाल दीजिए और इलाइची पाउड़ा डाल कर भी इसे अच्छी तरह से भूनिये और हाँ अब हमने इसमें कंडेंस मिल्क दाल देना है आधा कब कंडेंस मिल्क की जो है मिठास काफी होती है तो इसलिए आप शकर की क्वांटिटी थोड़ी सी कम कर ले और अगर कुछ लोग शकर कम खाना चाहते हैं तो सिर्फ कंडेंस मिल्क ही काफी रहेगा अब देखिए इसमें थोड़ा सा कलर डालिए लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया है के कलर वाइट कीजिए तो हमने इसमें जाफरानी रंग डाला है लेकिन आप कलर को वाइट और इसे अच्छी तरह से भून लीचिए और अब इसमें 100 ग्राम शकर डालिए लेकिन अगर कंडेंस मिल्क हमने अच्छा डाला है तो आप इसमें से भी तोड़ी सी शकर कम कर लेए अब इसे अच्छी तरह से भून लीचिए आप चाहें तो इस स्टेज पर नट्स डाल सकते हैं जो के भीगे हुए हो और उसके बाद इसमें 9 से 10 थ्रेट्स जाफरान के डालिए या केसर जिसे कहते हैं आप केसर या जाफरान भी डाल सकते हैं तो इसे अच्छी तरह से भून लीचिए मैंने गाजर के हल्वे की एक पहले भी रेशिपी बताई है वो भी बहुत अच्छी है आप उसमें से भी देख लीचिए और इसे अच्छी तरह से हमें पकाना है देखी जब तक कि इस तरह से गाजर का कलर नहीं हो जाता और साइट से घी नहीं छूटता तब तक हमें इसे पकाना है और जैसे ही ये पक जाएगा तो आप इस पर नट्स डालिए अगर आपको क्रंची नट्स चाहिए तो आप आखिर में डालिए अगर आपको नर्म चाहिए तो आप शुरुआत में ही इसे डालिए या फिर भीगो कर नट्स को गाजर के हलवे में आड़ कीजिए जिससे के नट्स नर्म लगेंगे I hope कि आपको ये दोनों हलवे पसंद आए होंगे अगर पसंद आए हैं तो आप इन्हें लाइक कीजिए वीडियो को शेर कीजिए और सिर्फ वन टाइम मेरे चैनल को जरूर सबस्क्राइब कीजिए इन्शालला फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ थाए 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 ये ये जड़ कीजिए